हेलो रियर स्टुडेंट वेलकम बैक टो दे लेक्ट्चर सेरीज आफ माइक्रो प्रोसेसर एंड माइक्रो कॉंट्रोलर इंटरफेसिंग पिछले वीडियो में हमने डिसकस किया था बेसिक ब्लॉक डाग्राम ओफ 8085 के 8085 जो IC है इसके अंदर कौन-कौन से ब्लॉक्स होते है और इन सभी ब्लॉक्स के किस तरह से फंक्शन होते है तो इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले है कि 8085 में हमारे पास जो बसिस होती है डेटा बस, अड्रेस बस एंड कंट्रोल बस हो किस तरह से वर्क करती है तो चलिए जंदी से स्टार्ट करते है बेसिकली 8085 माइक्रो प पड़ता है तो इसी RAM एंड ROM को इंटरफेस करने के लिए हमें अलग-अलग address and data bus की requirement होती है जिसकी मदद से हम memory में से कोई data read कर सकते है या फिर memory में data write कर सकते है क्योंकि हमारे पास यहां पे जो microprocessor होता है इसमें को internal input और output नहीं होते है इसी वज़े से हम external output and input को interface करना प bus की requirement होती है तो लेट स्टार्ट विद अड्रेस बस microprocessor 8085 में हमें मिलती है 16 bit की address bus यहां पे bus का meaning क्या होता है bus यानि की number of wire की एक strip है जिसकी मिदद से हम microprocessor में से data या address को memory में या memory में से data को microprocessor में transfer कर सकते है इसके लिए 8085 में हमें address bus 16 bit की मिलती है address bus of 16 bits यह एक तरह की 16 wire की एक strip है जिसकी मदद से microprocessor है वो RAM में या ROM में data को transfer कर सकता है यहां पे जो हमें address bus मिलती है वो unidirectional address bus है यानि की microprocessor 8085 memory में से या फिर input output में से कोई भी address को transfer कर सकता है लेकिन एक ही direction में address transfer हो सकता है microprocessor to memory और microprocessor to input output तो यहां पे हमें 16 bit की एक address bus मिलती है जिसकी मदद से microprocessor address को transfer कर सकता है 16 bit का meaning क्या होता है यहां पे at a time 8085 16 bit को transfer कर सकता है तो यहां पे हमें 8085 में 16 bit यानि की अगर hexadecimal में हम लिखे तो 0000 यहां पे एक digit के अलग-अलग 4 binary bits बनते हैं तो यह हो गया एक hexadecimal number hexadecimal number 00000 से लेके हम FFFFH तक memory location indicate कर सकते हैं यहां पे हमारे पास 16 bit के memory location है जिसकी मदद से यहां पे हमें जो external memory मिलती है उसमें हमें 2 raise to 16 address मिलते हैं 2 raise to 16 अगर आप इसे calculate करोगे तो आपको मिलेंगे 6 5 5 3 6 locations जिसमें आप 8 bit का data store कर सकते हो इतने location हमारे पास है जिसकी मदद से हम यहां पे memory attach कर सकते हैं तो यह location को अगर आप hexadecimal में indicate करोगे तो आपको मिलेंगे 0 0 0 0 H से लेके F F F F H ता और location कितने होंगे 65 536 जितने location आपको मिलते हैं जिसकी मदद से आप यहां पे memory में data store कर सकते हो तो यहां पे हमारे पास 16 bit है अगर यहां पे हमारे पास 32 bits होते कोई ऐसा microprocessor है जिसमें 32 bits है तो इसके लिए हमें मिलते 2 raise to 32 and is equal to 4 kilobyte इतने location हमें मिलते जिसकी मदद से हम यहां पे 4 kb की memory या फिर 4 kb का data store कर सकते तो यहां पे आपके पास जितनी भी address line होती है इसके हिसाब से आपको memory की capacity पता चलती है कि microprocessor कितनी memory interface कर सकता है यहां पे हमारे पास अगर कोई mobile होता है तो mobile में जो microprocessor लगा रहता है उस microprocessor के साथ एक specific value की memory हम attach कर सकते है यानि कि उसमें अगर हमें 128 GB का memory attach करना है external memory attach करना है तो इसके लिए हमें उतनी address bus की requirement रहती है अगर आपके mobile में उतनी address line है नहीं अगर आपका जो mobile है उसमें जो processor लगा है उस processor के पास इतनी address line नहीं है तो आप 128 GB का memory card attach नहीं कर सकते हो ओके तो यहाँ पे आपको address bus से पता चलेगी memory की capacity के कितनी memory आप microprocessor के साथ attach कर सकते हो क्योंकि यह unidirectional bus है इसकी वज़े से हर बार यहाँ पे data कुछ इस तरह से होगा कि microprocessor जो भी location को read करना चाता है उससे directly address bus के through RAM में या फिर ROM में या फिर input output में से address को read कर सकता है और address sign कर सकता है कि यहाँ से आपको data read करना है तो यह एक तरह की unidirectional bus है next one that is data bus तो यहाँ पे हमारे पास जो data bus होती है वो 8 bit की data bus होती है microprocessor के जो basic feature थे उसमें हमने discuss किया था कि यहाँ पे हमारे पास 8 bit की data bus होती है तो यहाँ पे जो हमारे पास 8 bit की data bus है इससे अगर आप number of location identify करोगे तो आपको 2 raise to 8 यानि की 256 जितने यहाँ पे port मिलेंगे जिस पे आप data transfer कर सकते हो तो यहाँ पे जो हमारे पास 8 bit की data line है उस data line में आप bidirectional data transfer कर सकते हो यानि की microprocessor जब चाहता है तब यहाँ पे data memory में send कर सकता है या फिर memory में से read करके microprocessor में load कर सकता है तो यहाँ पे bidirectional bus है यानि की two way communication हो सकता है जबकि address bus में compulsory address microprocessor send करेगा कि इस address से हमें data read करना है यानि कि unidirectional है, memory में इसे कोई address आप microprocessor में directly send नहीं कर सकते हो जबकि data line में आपको microprocessor में से जो data result मिला है उस result को अगर memory में store करना है तो यहाँ पर bidirectional बसे उसकी मदद से आप यहाँ पर memory में से data microprocessor में load कर सकते हो या फिर microprocessor में जो भी आपको result मिला है उस result को लेके directly memory में store कर सकते हो तो यहाँ पर आपको 256 अलग-अलग location मिलते है जिसकी मदद से आप यहाँ अलग-अलग data को transfer कर सकते हो और अगर आपको इसे hexadecimal में convert करना है तो hexadecimal में होगा 00H से लेके FFH तक यह जो हमारे पास location है इस पर आप I.O को connect कर सकते हो और I.O को यहाँ पर interface करके कोई भी communication करवा सकते हो तो यहाँ पर जो आपकी data line है इस data line एक तरह की bidirectional bus है जिससे microprocessor data read कर सकता है या फिर microprocessor से लेके data memory में store कर सकता है या फिर I.O पर data transfer कर सकता है इन सभी communication के लिए यहाँ पर 8 bit के आपको control line मिलती है यह जो control line है इससे memory या फिर I.O को control किया जाता है तो यहाँ पर आपके पास microprocessor 8085 में जो control line है इस control line के मदद से memory and I.O को control किया जाता है इसके लिए यहाँ पर आपको मिलता है I.O slash M बार एक control signal दूसरा मिलता है read का control signal और तीसरा मिलता है write का control signal यहाँ पर आपके पास read write का control signal है इसकी मदद से आप यहाँ पर I.O read, I.O write, memory read and memory write का function ले सकते हो इसके अलावा यहाँ पर जो आपके पास memory है इस memory में जो आपका program store होगा इस memory को read करने के लिए यहाँ पर एक अलग से एक function दिया जाता है जिसे बोलते है upcode fetch, अपcode fetch क्या है इसके बारे में हम जब programming start करेंगे तब आपको मैं बताऊंगा कि upcode क्या होता है जो भी instruction, जो भी keyword use होते है programming के लिए इसे बोला जाता है upcodes तो कौन-कौन से upcode data transfer के लिए use होते है, arithmetic operation के लिए upcode कौन से use होते है इसके बारे में हम जब programming करेंगे तब हम इसके बारे में discuss करेंगे तो यहाँ पर आपको जो control line मिलती है, एक control line में आपको इस तरह से अलग-अलग controls मिलते है जिसकी मदद से आप memory या फिर I.O को read-write कर सकते हो इसके अलावा upcode fetch भी कर सकते हो इसी वज़े से यहाँ पर जो control line मिलती है वो आपकी memory के साथ और I.O के साथ interface की जाती है जिसकी मदद से आप यह सारे operation ले सकते हो यहाँ पर जो control line है वो एक तरह की unidirectional bus है इसके अलावा जो हमें यहाँ पर address line मिलती है उस address line में दो पार्ट मिलते है फिर्स पार्ट है इसमें हमें मिलते है AD0 से लेके AD7 and second one part that is A8 to A15 फिर्स पार्ट में हमें 8 bit मिलते है जिसमें हमें address and data को multiplex form में मिलते है जिसमें A0 से लेके A7 and D0 से लेके D7 को multiplex किया जाता है इसका मैंने आपको reason बताया है था कि अगर आपको microprocessor में number of pin को reduce करना है तो इस तरह से multiplexing किया जाता है जिसको हम बाद में demultiplex करके address या फिर data को at a time use कर सकते है और next one जो higher address है address बसे उसमें हमें 8 bit मिलते है जिसमें A8 to A15 अलग-अलग 8 bit को जोड दिया जाता है जिसकी मिदद से आप address को पूरा 0000 edge से लेके FFF edge तक send कर सकते हो और इस पे data read या write करवा सकते हो तो इस तरह से हमें जो यहाँ पे address line में AD0 से लेकि AD7 मिलता है इसको किस तरह से demultiplex किया जाता है इसके बारे में हम next video में discuss करेंगे तो यह था पूरा bus organization of 8085 microprocessor unit नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि इस तरह से address और data को demultiplex किया जाता है इसके बारे में हमने थोड़ा बहुत discuss कर लिया था कि address और data को demultiplex करने के लिए यहाँ पे एक pin यूस होती है जिसको हम बोलते है a-l-e pin address slash enable pin इसका function किस तरह से होता है इसके बारे में हम next video में discuss करेंगे तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करना, share करना और चैनल को subscribe कर लेना जिसकी मदद से आपको सारे वीडियो के notification सबसे पहले मिलते रहे तो मिलेंगे next video में, thank you very much